तो चलिए शुरू करते हैं एक नए वीडियो के साथ आज का टोपिक है इस्ट्रेक्चर ओफ डायमंड और इस्ट्रेक्चर ओफ गरेफाइट यानि जो डायमंड होता है हमारा जो हीरा है जिसे हम कहा सकते हैं उसकी सरंचना के बारे में और जो graphite है उसकी सरंचना के बारे में हम बात करेंगे ये दोनों ही carbon के ही रूप है यानि ये दोनों के हैं carbon के ही allotrop से अपर रूप है लेकिन इनके जो गुन होते हैं वो अलग लोग होते हैं जैसे carbon से क्या बन रहा है diamond बनता है और उसी carbon से graphite भी बनता है लेकिन diamond जो होता है वो solid होता है और ये non conduct होता है electric का और इसके opposite के अंदर graphite है तो graphite जो है वो smooth होता है या फिर आप इसे soft भी किये सकते हो और ये जो electric conductor होता है इसके अंदर विधुत का परवा होता है तो चलिए शूरू करते हैं झालब जो होता है झाल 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 झाल